यस, अब हम लोग एसएसआर अप्रोच देखेंगे। सो, सबसे पहले ये देखिए मेरे पास एक फोर क्रॉस फोर बोर्ड है, फोर क्रॉस फोर प्रॉब्लम है। सो, मुझे चार क्वीन है मेरे पास, Q one, Q two, Q three और क्यू फोर। इन चारों क्वीन को इस बोर्ड में प्लेस करना है, ठीक है। तो प्लेस करना है तो कंडीशन पता है, ठीक है। कंडीशन क्या है, no queen attacking the other, other queen, ठीक है। तो जब भी कोई नए क्वीन को आप इस बोर्ड में प्लेस करोगे तो आपको चेक करना है कि वो क्वीन किसी पुराने जिसको तुम पहले से रख चुके हो वैसे किसी क्वीन को अटैक कर रही है कि नहीं कर रही। अगर वो कर रही है तो आप उसको वहाँ नहीं रख सकते, ठीक है। फिर आप दूसरा पॉसिबल वे देखोगे, दूसरा जगह ढूंढोगे, अगर जगह मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो आप प्रीवियस केस में जाके उस क्वीन जो इसके पहले वाले क्वीन को आप रखे उसकी पोजीशन को चेंज करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, बैक ट्रैकिंग करेंगे और चेक करते जाएंगे कि क्वींस को कैसे अपने पोजीशन पे रखना है। नाउ इनिशियली देखो हम जब ये ट्री बनाएंगे, ठीक है, तो ये मेरा रूट नोड है, इसको तो रहने दो आपका। अब इसके बाद जैसे ट्री लेवल्स में बढ़ते जाएंगे तो इसमें हमारा रो फिक्स रहेगा, ठीक है। तो पहला लेवल जो है वो रो वन से डीलिंग करेगा, दूसरा लेवल जो है रो टू से, तीसरा जो है रो थ्री से और चौथा जो है रो फोर से। तो हर लेवल में रो मेरा फिक्स रहेगा, ठीक है। अब हर रो में जैसे रो वन में है तो रो वन में कितने पोजीशन है, वन टू थ्री और फोर। सिमिलरली रो फोर में भी जाओगे तो कितने पोजीशन है, वन टू थ्री और फोर। तो रो की मदद से आपको पोजीशन मिल जाएगा कि Q queen one two three और फोर को कहाँ कहाँ रखेंगे, ठीक है। जैसे क्वीन वन को अगर तुमने यहाँ रखा, ठीक है, तो ये रो वन है और ये क्या होगा आपका कॉलम। तो रो वन हमारा ट्री का लेवल बता देगा और उसमें जो नोड्स है वो मेरे किसको रिप्रेजेंट करेंगे, कॉलम को, तो उससे मुझे पोजीशन मिल जाएगी, ठीक है ना। अब देखते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले रूट अब हम स्टार्ट करेंगे। ना स्टार्ट करेंगे, अब मेरे पास सबसे पहले क्यू वन को रखना है। ना क्यू वन को मैं यहाँ पे पहले मैंने बोला ये वाला जो लेवल है ये फिक्स है, ठीक है। तो इसमें मैं आपका जो ये क्यू वन को जो है यहाँ पर रख सकती हूँ, यहाँ पे रख सकती हूँ, यहाँ पे रख सकती हूँ या यहाँ पे रख सकती हूँ, ठीक है। तो मैं क्यू वन को चार पॉसिबल वे में रख सकती हूँ, इधर C one, C two, C three या सी फोर में। तो अब हम देखेंगे सबसे पहले हम अगर इसको यहाँ पे रखते हैं इस तरह पे, तो अभी तो कोई एरर नहीं आएगा क्योंकि और कोई दूसरा क्वीन है ही नहीं। तो यहाँ पे मैंने रखा तो ये मेरा क्या हो जाएगा कॉलम वन, मैं इसको सिंपली वन से डिनोट करूँगी। नेक्स्ट, तो वन में रख दिया। अब वन में रखने के बाद ना ये जो आपका है ये फिक्स है आपका रो वन, ठीक है। अब इसके नीचे जब आगे प्लेस करोगे तो वो नेक्स्ट किसको आ चले जाएगा, रो टू में। तो अब जो नेक्स्ट एलिमेंट रखना है उसको आप रो किसमें रखोगे, टू में ही रख सकते हैं। लेकिन रो टू के कहाँ कहाँ पे रख सकते हो, वन टू थ्री और फोर में, ठीक है। ना अब यहाँ पे आते हैं रो टू में। ना रो टू में सी वन में आप ऑलरेडी रख चुके हो, ये वन पोजीशन ऑलरेडी ले चुके हो, तो रो टू में अब आपके पास टू है, थ्री है और फोर है, तो आप टू थ्री या फोर में से किसी को सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, टू थ्री और फोर में, ठीक है। लेकिन आपको अब ध्यान देना है कि जब भी आप ये सिलेक्ट करोगे तो इसमें क्या नहीं होना चाहिए, आपका ये कंडीशन फेल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। देखो आप यहाँ पे अगर Queen वन को रखी, ठीक है, यहाँ Queen वन रखी, तो मैं यहाँ पे Queen टू को नहीं रख सकती, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये डायगोनल हो जाएगा, ठीक है। तो ये कंडीशन यहाँ पे अब क्या हो जाएगी, कंडीशन के कारण ये मेरा अब ये, ये, ये वाले नोड को अब मैं आगे एक्सप्लोर नहीं करूँगी, ठीक ना। थ्री थ्री में रख सकती हूँ और कहाँ पे रख सकती हूँ, फोर में भी रख सकती हूँ, तो ये और ये दोनों पॉसिबल वे में मैं आगे बढ़ सकती हूँ, ठीक है। ना रो टू कवर हो गया है, अब नेक्स्ट आऊँगी रो थ्री में। रो थ्री में देखो वन और थ्री, अगर मैं इस वाले को देखूँगी वन और थ्री, तो वन और थ्री मेरा जा चुका है, उसमें एक में क्यू वन है और एक में मेरा क्या है आपका, आ, आपका यहाँ पे Queen वन है और यहाँ पे मेरा Queen टू है थ्री में। तो अब मेरे पास थ्री, इसके बाद दो पॉसिबल केसेस बनते हैं, एक टू और दूसरा मेरा फोर, ठीक है ना। देखो सो वन के बाद आपने यहाँ पे क्यू टू को रखा, उसके बाद अब हम यहाँ पे टू पोजीशन पे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप नहीं रख सकते दूसरे क्वीन को, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, डायगोनल वे में क्रैश हो जाएगा, ठीक है। तो ये पोजीशन फोर में, क्या फोर में रख सकती हूँ, फोर में भी नहीं रख सकती क्योंकि ये डायगोनल में आ जाएगा, थ्री इधर पे डायगोनल में आ जाएगा, तो यहाँ पे नहीं रख सकती। तो अब ये दोनों फॉल्स हो गए, तो अब इसको और आगे एक्सप्लोर नहीं कर सकते, सोल्यूशन भी नहीं मिला, ठीक है। अभी तक मैंने सिर्फ दो ही क्वीन को प्लेस किया है, एक वन को और एक इधर टू को। अब फोर पे आ गए, ठीक है। तो फोर के हिसाब से अब ये जो वन है यहाँ पे, अब ये मेरा क्यू टू है, यस। अब इसके बाद दो पॉसिबल केसेस हैं, ठीक है। आर थ्री के लिए, रो थ्री के लिए दो पॉसिबल, वन और फोर तो चला गया, बचा क्या है आपका टू और थ्री, ठीक है। तो अब फोर यहाँ पे मैं थ्री नहीं रख सकती, यहाँ पे नेक्स्ट वाला क्वीन को नहीं रख सकती, क्यों, क्योंकि ये इसके डायगोनल में आ जाएगा, तो ये क्या यस टू में रख सकती हूँ, तो टू में मैं रख दूँगी, ठीक है। अब टू में यहाँ रखने के बाद नेक्स्ट पोजीशन क्या बचेगा मेरा, वन फोर हो गया, अब बचेगा थ्री। तो यहाँ पे अगर मैं नेक्स्ट क्वीन को रखी, ठीक है, तो अब उसके बाद जो फोर्थ है वो थर्ड पोजीशन पे आएगा यहाँ पे, इसके अकॉर्डिंग रो फोर के, ये मेरा रो फोर है, ठीक है, तो वो यहाँ पे आ जाएगा। तो फिर ये क्या हो जाएगा, कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। तो यहाँ से अब नहीं, तो ये वाला पूरा नोड मेरा यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब मुझे यहाँ किसी से भी सोल्यूशन नहीं मिला, तो यहाँ भी आ गई। अब आगे कहीं एक्सप्लोर नहीं कर पाई तो मैं वन गई, वन मतलब इस पोजीशन पे क्यू वन को नहीं रख सकती। तो नेक्स्ट स्टेप में अब मैं क्या करूँगी, टू पोजीशन पे रखूँगी, ठीक है। तो क्वीन को अब मैं यहाँ पे रखूँगी क्यू वन को, this is one two three four column, this is row one, row two, row three और रो फोर, ठीक है। तो यहाँ पे अब रखेंगे, अब यहाँ पे जब रखते हैं यानी ये वाला नोड, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे एक्सप्लोर करती हूँ। अब यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे टू को मैंने टू में रख दिया मेरा क्यू वन को, हम्म, यहाँ पे तो मेरा एक रूट नोड था ही, वन को करी तो वन से मुझे रिजल्ट नहीं मिला, ठीक है, तो मैं टू पे आ गई ना, टू पे आ गए, टू पे, टू के बाद अब यहाँ पे टू को छोड़ के बचा क्या, वन थ्री और फोर, ठीक है, वन थ्री और फोर, सो वन थ्री और फोर, ये रो टू में ना, रो टू, ये मेरा रो वन है, ओके। अब वन, अब देखो यहाँ पे मैंने रखा तो अब मैं यहाँ पे नहीं रख सकती, यहाँ यानी मैं वन पे नहीं रख सकती और थ्री में नहीं रख सकती, मैं किसमें रख सकती हूँ, फोर पे रख सकती हूँ। तो यहाँ मैं नेक्स्ट वाले क्वीन को यहाँ रख देती हूँ फोर पे। नेक्स्ट, अब फोर के बाद देखो यहाँ पे अब टू हो गया, फोर हो गया, बचा क्या है इसके पास, वन बचा है और क्या बचा है आपके पास, थ्री। तो फोर यहाँ पे वन बचा है और क्या बचा है, थ्री। तो देखो थ्री में नहीं रख सकती, इससे क्रैश हो जाएगा, ठीक है, वन में रख सकती हूँ। तो यहाँ पे ये रो थ्री भी मेरा, इसमें नेक्स्ट क्वीन आ गया, थर्ड वाला क्वीन आ गया। अब एक ही पोजीशन बची है, वो कौन सी बची है आपकी, थ्री। तो एक ही पोजीशन बची है, वो कौन सी है, थ्री। तो अगर देखो यहाँ पे मैं लास्ट वाले क्वीन को रखती हूँ तो ये किसी से देखो इसका आपका ये खाली है, इसका आपका रो भी खाली है, इसका डायगनल में भी कोई नहीं आ रहा है और डायगनल में भी कोई नहीं, किसी को भी अटैक नहीं कर रहा है। तो ये मेरा फर्स्ट सोल्यूशन है, फर्स्ट सोल्यूशन, यस। तो अब इसमें अगर ये सोल्यूशन का अगर मुझे आंसर देखना है तो देखो कैसे देखूंगी मैं आंसर। ये मेरा रो वन है, ये रो टू है, ये रो थ्री है और ये क्या है मेरा रो फोर, ठीक है। हर बार रो वन में क्वीन वन को रखी, रो टू में क्वीन टू को, इसमें क्वीन थ्री को और इसमें किसको रखा, क्वीन फोर को। तो इसके पोजीशंस क्या हो जाएंगे, देखो Q one, Q two, Q three और क्यू फोर। इस ट्री से देखेंगे, ठीक है, ट्री से देखेंगे पोजीशन इसका। तो देखो क्यू वन का पोजीशन ना, ये रो वन और कॉलम टू, तो वन टू, ठीक है। नेक्स्ट क्यू टू का पोजीशन, ठीक है, रो टू कॉलम फोर, रो थ्री कॉलम वन और लास्ट में रो फोर और कॉलम क्या है मेरा? थ्री। तो इस तरीके से आपको क्या मिल गई, आपकी पोजीशन मिल गई, ठीक है। तो ये तो हो गया टू से, तो टू से मुझे सोल्यूशन मिला, वन से नहीं मिला। नेक्स्ट अब हम किसमें देखेंगे, अब हमको नेक्स्ट हम देखना है थ्री से भी चेक करना पड़ेगा और किससे चेक करना पड़ेगा, फोर से। तो नेक्स्ट अब हम थ्री से करके देखते हैं, क्या थ्री में क्वीन को रखने से मुझे सोल्यूशन मिलता है, इसको हम चेक करते हैं। ओके, सो now इसके लिए अब हम क्या करेंगे, एक मैं ले लेती हूँ फ्रेश।